हेलो, वंदे मातरम स्टूडेंट्स। सो आज से हम हमारा चैप्टर कंटिन्यू करेंगे इस वीडियो में। तो अभी हम लर्न करेंगे लीप ईयर। लीप ईयर यानी कि हर तीन साल के बाद जो फोर्थ ईयर आता है तो वहां पे फरवरी मंथ में 28 के बजाय 29 डेज आते हैं, वो हमें यहाँ पे देखना है। Since one year of earth is 365 days and 6 hours, but it is difficult to calculate one fourth of the day. अभी एक साल में, एक साल किस तरीके से होता है, 365 days and 6 hour, right? लेकिन 6 आवर्स हमारा कितना पार्ट होता है, एक दिन का वन फोर्थ पार्ट, लेकिन उसको कैलकुलेट करना बहुत ही हार्ड रहा था। So we count year has having 365 days. तो हम किस तरीके से ईयर्स को काउंट करते हैं, तो उसके पास कितने दिन होते हैं, 365, वो होता है हमारा दिन। ये जो 6 आवर्स है ना उसको निकाल दिया। In order to compensate remaining 6 hours are added to the month of February every 4 years. अभी ये 6 आवर्स का हम क्या करेंगे, हर 3 साल के बाद जब चौथा साल आएगा ना तो फेब्रुआरी में एक दिन हम बढ़ा देते। क्यों? क्योंकि वो रहता है हमारा लीप ईयर। क्योंकि ये जो 6 आवर्स है और उसको एक साल पूरा करने में, सन के आजू बाजू में एक पूरा ईयर फिनिश करने में 365 डेज एंड 6 आवर्स लगते। लेकिन इसको हम काउंट अभी नहीं कर सकते, हम उस, क्योंकि हम उसको डेज में काउंट कर रहे हैं, इसलिए ये आवर्स को इसमें इंक्लूड नहीं कर सकते। इसीलिए वो एक जो 6 आवर्स होते हैं ना उसको हम काउंट करते हैं फेब्रुआरी में, एक दिन बढ़ा देते हैं। कौन से ईयर में, हर 3 साल के बाद जो चौथा साल आता है ना उसमें February is 29 days in place of 28 days. We call that year leap year. अभी यहाँ पे नीचे एक्टिविटी दी है। With the help of your teacher, learn the details about how the leap year is calculated. अभी यहाँ पे लीप ईयर किस तरीके से कैलकुलेटेड करेंगे ना, वो हम कैलकुलेशन अभी नोटबुक में करेंगे। अभी हम करेंगे कैलकुलेशन ऑफ लीप ईयर। तो उसको कैसे करेंगे, ठीक है, कैलकुलेशन लीप ईयर का कैलकुलेशन किस तरीके से करते हैं, तो सपोज चलो कि एक, एक साल है तो वहां पे अर्थ को लगे 365 डेज एंड 6 आवर्स, ओके। अभी दूसरे साल में फिर से 365 डेज लगेंगे और ये 6 आवर्स लगेंगे, लेकिन आगे के 6 आवर्स हम यहाँ पे नीचे ले लेते हैं, तो यानी कि दूसरे साल में कितने लगे, 365 डेज एंड 12 आवर्स, ओके। अभी हम सिर्फ डेज को काउंट कर रहे हैं। अभी हम पहुंचे हैं यहाँ पे तीसरे साल में। तीसरे साल में क्या होगा, एज यूजुअल 365 डेज लगेंगे, फिर उसका 6 आवर्स होगा, साथ ही साथ आगे का जो 2 साल का 6 आवर्स 6 आवर्स यानी कि टोटल 12 आवर्स जो हुए हमारे 12 घंटे, ठीक है, वो हम यहाँ पे काउंट करेंगे। तो हमारा तीसरा साल कब फिनिश होता है, 365 डेज एंड 18 आवर्स। अभी फोर्थ साल में, फोर्थ ईयर में क्या होता है, ये यहाँ पे आपको ध्यान देना है, ये होता है हमारा लीप ईयर। तो यहाँ पे आएगा 365 डेज हुए, बाकी के उसके कंटिन्यू सिक्स आवर्स जो होते हैं वो हमें यहाँ पे लेने, प्लस हमें करना है 18 आवर्स। जो यहाँ पे तीन साल के 18 आवर्स हुए थे ना, उसको प्लस करना है, तो वो कितना हो जाता है 24 आवर्स। 24 आवर्स यानी कितना हो जाता है वन डे। तो यहाँ पे फोर्थ साल में क्या हुआ, हमारा एक दिन बढ़ गया कि नहीं बढ़ गया, राइट। तो इसलिए फेब्रुआरी में अब तक हमारे पास होते थे 28 डेज, लेकिन उसको यहाँ पे सब होंगे 28 डेज, ठीक है। लेकिन यहाँ पे एक दिन बढ़ गया है, इसलिए फेब्रुआरी मंथ में लीप ईयर में होता है एक दिन ज्यादा, यानी कि 29 डे। तो ये है आपकी लीप ईयर की कैलकुलेशन। अगर आप चाहो तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हो। के अभी नेक्स्ट पोर्शन हम देखेंगे एक्लिप्स। एक्लिप्स यानी कि ग्रहण। We get light from sun and moon. Sun is self-illuminated and shines brightly, while the moon is illuminated with the help of sunlight, with the light of sun. अभी क्या है कि हम, हमें किससे प्रकाश मिलता है, सन और मून से। दिन में सन से मिलता है, रात को मून से मिलता है। अभी सन जो है ना वो स्वयं प्रकाशित एक तारा है, राइट, तो वो खुद ही चमकता है, लेकिन मून जो है वो स्वयं प्रकाशित नहीं है, वो सन की सनलाइट से चमकता है, ठीक है। और illuminated part is seen on earth on different days and association an occasion when moon or the sun seem to be completely or partly disappearing because one of them passing between the other and the earth. In such situation it is eclipse. अभी एक्लिप्स किसको बोलेंगे कि कभी ऐसा होता है कि कुछ दिन अभी जो सन और मून दोनों जो है ना वो हमें आधे आधे दिखाई देते हैं या तो फिर नहीं दिखाई देते, उसका कुछ हिस्सा ही हमें दिखाई देता है, ठीक है। तो वो, वो क्यों होता है कि कभी यहाँ पे अर्थ है तो यहाँ पे मून अर्थ और सन के बीच में आ जाता है, कभी यहाँ पे अर्थ है तो यहाँ पे सन जो होता है ना वो मून और अर्थ के बीच में आ जाता है। तो इस तरीके से होता है ग्रहण, इसको हम बोलते हैं ग्रहण। अभी यहाँ पे ग्रहण टू टाइप्स के होते हैं, सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण। फर्स्ट हम लर्न करने वाले हैं सोलर एक्लिप्स। अभी यहाँ पे पहले हम ये डायग्राम देख लेते, पिक्चर देख लेते हैं। यहाँ पे क्या है देखो, ये मून है, ये सन है और ये अर्थ है। अभी ये ग्रहण क्यों होता है कि हमें पता है कि अर्थ रोटेशन रिवोल्यूशन कर रही है, मून उसके आजू बाजू में रोटेशन रिवोल्यूशन कर रहा है, सन अपनी जगह पे है, राइट। सन से मून, अर्थ जो है ना वो सन से छोटी है, राइट, मून भी है वो सन से और अर्थ से दोनों से छोटा है। तो फिर क्या होता है कि ये मून होता है ना इस तरीके से घूमते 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 अर्थ के पूरा चक्कर लगा के फिर यहाँ पे एक दिन सेंटर में आ जाता है। सेंटर में आने से क्या होता है पता है, इतना जो सन का पार्ट होता है ना वो हमें कम दिखता है, लाइक this, इतना कम दिखता है। क्यों? क्योंकि मून जो है ना वो अर्थ और सन के बीच में आ गया है। तो, तो क्या होता है, यहाँ पे पहला क्या है, यहाँ पे है सन, तो तब होता है सोलर एक्लिप्स। हमें कि क्या कम दिखाई देता है, तो भाई हमें सन कम दिखाई देता है। सन में बीचे, बीच में ना एक ब्लैक कलर का कुछ बॉल आके अटक गया हो ना, ऐसा दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि अर्थ और सन के बीच में क्या आ गया है, मून। अभी यहाँ पे सोलर एक्लिप्स और लूनार एक्लिप्स जो है ना, यानी कि चंद्र ग्रहण, वो दोनों में कंफ्यूजन ये होगी कि कौन से ग्रहण में किसके बीच में क्या आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये कंसिडर करना है कि हम, हमें यहाँ पे क्या कम दिखाई दे रहा है, सन दिखाई दे रहा है, ठीक है। सन के अंदर ये पूरा ब्लैक दिखाई दे रहा है, तो इसलिए किसका ग्रहण हो रहा है यहाँ पे, सन का ग्रहण हो रहा है। ये इसका इस तरीके से आपको याद रखना है। Moon is close to earth, it revolves around the earth. अभी मून जो है ना वो अर्थ के एकदम नजदीक है और अर्थ के आजू बाजू में रिवोल्यूशन करता है। Sometime while revolving it comes between sun and earth. अभी कभी कभी वो रिवॉल्विंग करते करते सन और अर्थ के बीच में आ जाता है। At this time as the shadow of moon constrains sun is not visible. अभी उस समय मून की वजह से ना ये सन हमें अच्छे से दिखाई नहीं देता है, ठीक है। ये जो मून होता है ना वो अंतराल में आ जाता है, इसको अंतराल में आना कहते हैं। This event is called solar eclipse. ये है आपकी सोलर एक्लिप्स की definition. As the moon is very small as compared to sun, it cannot cover whole sun. Thus, solar eclipse cannot be seen all over the world together. Solar eclipse occur on no moon day, but this event does not take place on every no moon day. अभी नो मून डे यानी कि अमास, ओके, फुल मून डे यानी कि पूनम, जहां पे सन हमें मून हमें पूरा दिखाई देता है। नो मून डे यानी कि अमास, जहां पे मून जो होता है ना वो हमें दिखाई नहीं देता है, ठीक है। तो मून जो है ना वो सन से बहुत छोटा है, इसलिए पूरे सन को कवर नहीं कर सकता है, इसलिए अर्थ पे सारी जगह पे ये एक्लिप्स दिखाई नहीं देता है। साथ ही साथ ये पॉसिबल नहीं होता है कि हम पूरे अर्थ पे ना पूरी दुनिया में एक साथ सूर्य ग्रहण देख सके। और सूर्य ग्रहण जो होता है ना वो कौन से दिन को होता है, नो मून डे यानी कि अमास के दिन पे, लेकिन वो एवरी नो मून डे पे नहीं होता है, कभी कभी होता है। अभी है लूनार एक्लिप्स यानी कि चंद्र ग्रहण। अभी यहाँ पे देखो नीचे डायग्राम, चंद्र ग्रहण क्यों होता है, यहाँ पे सन है, यहाँ पे मून है, ये अर्थ बीच में आ गई तो इतना हमें थोड़ा सा मून नहीं दिखाई देता है। अभी हमें क्या नहीं दिखा देता है, मून, अर्थ या सन, तो कि भाई हमें मून नहीं दिखाई देता है, इसलिए ये होगा चंद्र का ग्रहण यानी कि लूनार एक्लिप्स। अभी ऐसा क्यों होता है कि ये दोनों रिवोल्यूशन करते, अर्थ मून दोनों रोटेशन रिवोल्यूशन करते, राइट। तो जैसे ऊपर हमने सोलर एक्लिप्स में देखा कि मून बीच में घूमते घूमते आता है ना, वैसे अर्थ यहाँ पे आती है और मून यहाँ पे होता है पीछे। तो इस सिचुएशन में क्या होता है कि जो सन की सनलाइट से मून हमें दिखाई देते हैं, राइट, उसकी खुद की लाइट नहीं है, इसकी वजह से अर्थ यहाँ पे बीच में आई ना तो सन की सनलाइट इतने पार्ट में ना कम जाती है।
यहाँ से मून आधा नहीं दिखता है, इतना ब्लैक दिखता है, इसलिए उसको बोलते हैं ल्यूनर एक्लिप्स। और वो कब होता है? फुल मून नाइट, यानी कि पूनम की रात को, ठीक है, पूनम जब होती है तब। अभी आपकी फ्रेंड पूनम नहीं, फुल मून नाइट वाली पूनम, ओके। और ये सारी पूनम की रात को नहीं होता है, कभी-कभी ही होता है। कभी होता है कि जब अर्थ सन के और मून के बीच में आ जाती है तब। Moon gets light from the sun. Moon को किसकी वजह से लाइट मिलती है? सन की वजह से। Thus, if the sun rays going towards moon are obstructed by earth, then the part of moon remains dark. अभी जब सन की सनरेज मून की ओर जाती है और अर्थ उसके बीच में आ जाती है तो इतना पार्ट हमें डार्क दिखता है। In nutshell, that much part of earth shadow falls on moon. अभी क्या होता है कि इन शॉर्ट क्या होता है कि लाइक इतना ही पार्ट का जो शेडो होता है ना वो होता है मून के ऊपर जाता है। अर्थ का इतना शेडो होता है ना वो मून के ऊपर जाता है। This part is not visible to us, और वो हमें इतना दिखाई नहीं देता है, लेकिन कैसे दिखाई देता है? ब्लैक दिखाई देता है, which is called lunar eclipse. Such event occur on full moon night, but such events do not take place on every full moon night. अभी ये जो होता है सारी सिचुएशन लूनर एक्लिप्स वो होती है फुल मून नाइट को, लेकिन सारी फुल मून नाइट को ये सिचुएशन नहीं होती है, ओके। अभी हम कंप्लीट करेंगे हमारी exercise. Which planet is closest to the sun? अभी सन से एकदम नजदीक वाला प्लेनेट कौन सा है? Mercury. Zero degree latitude is known by which name? Equator. Which tropics is located between 23.5 degree north latitude and 66.5 degree north latitude? वो होता है टेम्परेट जोन, क्योंकि फ्रीजिड जोन जो होता है वो 66.5 डिग्री से ऊपर होता है, ठीक है। टोरिड जोन जो होता है तो वो होता है इक्वेटर के पास, इक्वेटर से 23.5 डिग्री। टेम्परेट जोन क्या होता है कि जहां पे एकदम मॉडरेट सनलाइट जाती है, तो वो आता है। ये हमारे दोनों ट्रॉपिक्स और ये दोनों जो 66.5 डिग्री पे दोनों सर्कल है ना, उन दोनों के बीच में। I make an angle of 23.5 degree on my axis, identify me. अभी कौन अपने एक्सिस पे 23.5 डिग्री का एंगल बनाता है? ऑब्वियसली हमारी earth. How many times in year does the sun intersect equator? Equator और सन कब ईयर में आमने सामने आते हैं? तो हमने वो ग्राफ में देखा था कि टू टाइम्स आते हैं, ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे सामने देखा था। अभी यहाँ पे सिक्स वाला है। Because of whose obstruction solar eclipse is seen on earth. अभी किसके बीच में आ जाने से सोलर एक्लिप्स होता है? तो भाई मून के बीच में आ जाने से सोलर एक्लिप्स होता है। अभी यहाँ पे पोर्शन है आइडेंटिफाई मी। अभी यहाँ पे I am called giant planet also. अभी कौन सा है जो राक्षसी ग्रह माना जाता है, सबसे बड़ा होता है वो, तो आएगा जुपिटर। ऑन क्रॉसिंग में date has to be change. अभी कौन किसको चेंज हो, करते हुए डेट चेंज होती है? तो इंटरनेशनल डेट लाइन। मैंने यहाँ पे शॉर्ट में लिखा है, आपको जब नोटबुक में लिखते हो तो आपको फुल फॉर्म पूरा लिखना है। I am 90 degree south latitude. वो जो 90 डिग्री साउथ लेटीट्यूड होता है वो होता है south pole.
उसके बाद है I revolve around the sun, मैं सन के आजू बाजू में घूमता हूँ, मैं नहीं घूमती हूँ, लेकिन यहाँ पे ऐसा बोला है, किसने बोला है अभी? हमारे चंदा मामा ने बोला है, तो आंसर आएगा मून। उसके बाद है if I were not there तो ऑर्गेनिजम्स वुड हैव डाइड, तो आंसर आएगा सन। यहाँ पे हमें ऐसा बोला गया है कि अगर मैं नहीं होता ना तो सारे ऑर्गेनिजम्स मर जाते, तो किसकी वजह से हम जिंदा है? सन की वजह से। अभी हमको कंप्लीट करना है ट्रू फॉल्स। पहला है moon is self illuminated, moon जो है वो स्वयं प्रकाशित है, obviously false. Neptune is a blue colour planet, तो आंसर आएगा फॉल्स। फॉल्स क्यों? क्योंकि नेपच्यून ग्रीन कलर का है इसलिए। उसके बाद है horizontal lines draw on the earth are called latitude, ये राइट है। On twenty first June it is winter on Tropic of Cancer. अभी जून का मंथ जो होता है ना, उस समय क्या चल रहा होता है हमारा, हमारे एग्जाम्स के बाद हमारा समर वेकेशन होता है, वो उस समय आता है जून का मंथ, राइट। अप्रैल, मई और जून में, अ, स्कूल खुलने की शुरुआत होती है, तो भाई वो विंटर होता है या समर होता है हमारे यहाँ पे? ऑब्वियसली समर होता है, तो यहाँ पे हमें लिखना है फॉल्स। अभी फिफ्थ वाला ट्रू फॉल्स है, it's very cool on equator. भाई इक्वेटर पे तो बहुत कूल कूल फीलिंग आती है, तो ऑब्वियसली रॉन्ग, क्योंकि वहां पे सिर्फ सनरेज एकदम सीधी जाती है, इसलिए वहां पे गर्मी ज्यादा होती है। 90 degree north latitude is called north pole, right. अभी हम कंप्लीट करेंगे हमारी एक्सरसाइज। अभी यहाँ पे मैंने chapter 9 the earth our habitat heading देख दी है। एक्सरसाइज यहाँ पे क्वेश्चन 4 मैंने हेडिंग डाल दिया है, जो कि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है हमारा what is the speed of the earth, earth की स्पीड क्या है? तो अर्थ की स्पीड है, speed of the earth is 1670 kilometre per hour. उसके बाद है polar star is seen on which direction, polar star कहाँ पे दिखाई देता है? ध्रुव का तारा उत्तर दिशा में, यानी कि नॉर्थ डायरेक्शन। उसके बाद which is the brightest planet in the solar system, सबसे ब्राइटेस्ट चमकीला प्लेनेट कौन सा है हमारा? मार्स, यानी कि मंगल ग्रह। By which name is 180 degree longitude known, अभी कौन से नाम से 180 डिग्री लॉन्गिट्यूड जाना जाता है? इंटरनेशनल डेट लाइन। यहाँ पे हमें कंफ्यूजन नहीं करता, हमें लॉन्गिट्यूड पूछा है, ठीक है, जो कि स्टैंडिंग लाइन्स होती है उसमें दो इंपॉर्टेंट हो, एक तो 0 डिग्री ग्रीनिच लाइन और 180 डिग्री इंटरनेशनल डेट लाइन। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन 5 है हमारा आंसर इन 3 और 4 sentences. First one, if the earth does not rotate on its axis what will happen. अभी अर्थ अपनी जगह पे रोटेट, रोटेशन नहीं करती तो क्या होता है? तो answer, if earth would not have rotated then one side high, one side light would have been there while on the other side it would have remained dark. अभी सेकंड क्वेश्चन है हमारा, Why do you mean by latitude and longitude? What do you mean by latitude and longitude? अभी इन दोनों का मीनिंग यानी कि इन दोनों की डेफिनेशन हमें यहाँ पे लिखनी है। पहला है latitude, the horizontal imaginary lines drawn on the earth surface are called latitudes. और अभी लॉन्गिट्यूड्स के बारे में क्या लिखना है? The vertical imaginary lines drawn on the surface of the earth are called longitudes. अभी यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन है, February month sometimes है 29 डेज, एक्सप्लेन the statement. अभी ये जो पूरा आंसर है ना वो आपका लीप ईयर का पोर्शन है, ओके। तो अगर आप उसमें से लिखना चाहते हो तो लीप ईयर का पूरा पोर्शन आपको यहाँ पे लिख देना है, तो हो जाएगा आपका answer. Since one year of Earth is 365 days and 6 hours, but it is difficult to calculate one fourth of the day, so we can't year we count year as having 365 days. In order to compensate, remaining 6 hours are added the month of February every 4 years. So February has 29 days in place of 28 days. Question 4 है हमारा, which planets are known as inner planets? कौन से हमारे आंतरिक ग्रह इनर प्लैनेट्स है? Mercury, Venus, Earth, Mars are known as inner planets. और अभी उत्तरायण का पोर्शन, what is Uttarayan otherwise Uttarayan. अभी ये जो है ये भी आपकी बुक से कट टू कट पूरा पोर्शन यहाँ पे लिखा गया है, सेंटेंस भी सारे वही है, तो आप वहां से भी लिख सकते हो। The direct rays of the sun being to fall towards north of the equator, thus northern solstice occurs on 22nd December. Sun enters Makar Rashi on 14 January, so it is called Makar Sankranti और उत्तरायण। अभी हम नेक्स्ट पोर्शन है वो हमें शॉर्ट नोट कंप्लीट करनी है, तो शॉर्ट नोट है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 6। तो पहली है lunar eclipse, solar system, tropics and equinox, ये सब आपको लिखनी है, ओके। क्योंकि ये सब लिखने से क्या होगा, रिटन प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको सब समझ में भी आ जाएगा और कोई भी इतनी बड़ी नहीं है। लूनार एक्लिप्स आप उसको फिगर के साथ ड्रॉ ड्रॉ करके उसको आपको लिखना है। सोलर सिस्टम में आपके सारे सोलर सिस्टम के बारे पहले सन के बारे में थोड़ा सा लिखना है, प्लैनेट्स के बारे में लिखना है, उसमें से कौन कौन सी चीजों का समावेश होता है, फिर प्लैनेट्स के नेम लिखने हैं, उसके बाद सारे प्लैनेट्स के बारे में दो तीन इंपॉर्टेंस लाइन होती है ना, वो आपको समझाना है और ये दोनों के बारे में भी आपको लिखना है। तो यहाँ पे आप हमारा जो चैप्टर 9 है, जो कि बहुत बड़ा चैप्टर था, ठीक है ना, और वो अच्छा भी था, तो ये फिनिश होता है और आपको अच्छे से समझ लेना है, लर्न करना है, एक्सरसाइज भी कंप्लीट करनी है। ओके, वंदे मातरम।